Hello friends, welcome to Dinesh mathematics. आज की इस क्लास में हम लोग बायोलॉजी पढ़ेंगे, जिसमें हम लोग को पढ़ना है उत्सर्जन के बारे में। अगर आप एनसीईआरटी बुक पढ़ते हैं तो एनसीईआरटी बुक के फर्स्ट लेसन में ही ये मिल जाता, लेकिन हम लोग भारती भवन भारती भवन का बुक पढ़ते हैं तो उसमें ये चौथा लेसन में है और ये बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाला है। इसमें आप लोग ध्यान से सुनिएगा और अच्छे से इसको केयरफुली करके नोट्स भी बनाइएगा, क्योंकि ये इससे लगभग पाँच से सात नंबर के क्वेश्चन पर ईयर पूछा जाता है। ये बायोलॉजी का सबसे इम्पोर्टेंट चैप्टर है, जिसमें प्रत्येक वर्ष पाँच से सात नंबर का क्वेश्चन इसमें पूछा जाता है। तो आप लोग इसको अच्छे से पढ़िएगा, ध्यान दीजिएगा। तो सबसे पहले हम लोग पढ़ेंगे कि उत्सर्जन होता क्या है, उत्सर्जन हम लोग कहेंगे किसे, है ना। पहला पॉइंट ये होगा कि उत्सर्जन किसको कहेंगे, क्या है उत्सर्जन, है ना। तो उपापचयी क्रियाओं के फलस्वरूप, क्या बोले हम, उपापचयी क्रियाओं के फलस्वरूप शरीर के अंदर जो अवशिष्ट पदार्थ बन जाते हैं, उन अवशिष्ट पदार्थों को शरीर से बाहर निकालना उत्सर्जन कहलाता है। क्या कहलाता है? एक बार फिर से ध्यान सुन लीजिए। उपापचयी क्रियाओं के फलस्वरूप उत्पन्न शरीर के अंदर अवशिष्ट पदार्थों को, यानी अवशिष्ट पदार्थ मतलब क्या, जो बेकार पदार्थ होते हैं जिनका हमारे शरीर में कोई काम नहीं रह जाता है, उन पदार्थों को शरीर से बाहर निकालने की क्रिया को ही उत्सर्जन कहते हैं। क्या कहते हैं? उत्सर्जन। समझ में आ गया? यानी उपापचयी क्रियाओं कहने का मतलब हम लोग भोजन लेते हैं, तो भोजन लेने के बाद क्या होता है, उसका ऑक्सीकरण होता है, टूटता है, ग्लूकोज में टूटता है, फिर उसका विखंडन होता है। तो ये सब क्रियाओं के फलस्वरूप हमारे शरीर में कुछ अनावश्यक पदार्थ बन जाते हैं, हानिकारक पदार्थ बन जाते हैं। उन अवशिष्ट पदार्थों को, उन हानिकारक पदार्थों को शरीर से बाहर की बाहर निकालने की क्रिया को ही उत्सर्जन कहेंगे। समझ में आ रहा है? जैसे हम लोग भोजन करते हैं तो भोजन करते हैं, पानी पीते हैं, तो भोजन के फलस्वरूप मल मूत्र बनता है ना, पसीना बनता है ना, इन सभी पदार्थों को शरीर से बाहर निकालेंगे हम लोग। क्या करते हैं, उसको बाहर निकालते हैं। सी ओ टू बनता है ना, तो सी ओ टू को भी क्या करते हैं, शरीर से बाहर निकालते हैं। तो अगर ये शरीर के अंदर स्टोर हो जाए, स्टोर हो जाए तो क्या होगा, स्टोर हो जाने से हमारे शरीर को डैमेज कर देंगे, हमारे शरीर में तरह तरह की बीमारी उत्पन्न होने लगेगी। तो इनको क्या करना होगा, शरीर से बाहर निकालना होगा। तो शरीर से बाहर निकालने की इसी क्रिया को हम लोग क्या कहते हैं, उत्सर्जन कहते हैं। क्लियर हो गया?
अब जो अंग उत्सर्जन में भाग लेते हैं, शरीर के जो जो भी अंग होते हैं वो उत्सर्जन की क्रिया में भाग लेते हैं, तो उसे हम लोग उत्सर्जी अंग कहते हैं। क्या बोलते हैं? उत्सर्जी अंग। उत्सर्जी अंग। यहां पर इसको डिफाइन कैसे करेंगे? शरीर का जो अंग उत्सर्जन के क्रिया में भाग लेते हैं उसे हम लोग उत्सर्जी अंग कहते हैं। क्या बोलते हैं? यानी जो जो अंग, जिस अंग से अवशिष्ट पदार्थ शरीर से बाहर निकलते हैं, जिस अंग से अवशिष्ट पदार्थ शरीर से बाहर निकलते हैं उसे हम लोग क्या बोलते हैं? उत्सर्जी अंग कहते हैं। अब उसके बाद होता है उत्सर्जी पदार्थ। उत्सर्जी पदार्थ क्या होता है? वे पदार्थ जो उत्सर्जन के क्रिया के फलस्वरूप शरीर से बाहर निकाले जाते हैं उसे हम लोग उत्सर्जी पदार्थ कहते हैं। वे पदार्थ जो उत्सर्जन के क्रिया के फलस्वरूप शरीर से बाहर निकाले जाते हैं उसे हम लोग क्या बोलते हैं? उत्सर्जी पदार्थ कहते हैं। क्या बोलते हैं जी? समझ में आ रहा ना? जैसे कि मान लीजिए कोई क्लास में बच्चा बदमाशी कर रहा होता है तो उसको हम लोग क्या कर रहे हैं? शरीर क्लास से बाहर निकाल देते हैं। क्लास से बाहर निकालते हैं। तो ध्यान से समझिए इसका मतलब क्या हम समझा रहे हैं। वो जो शरीर, उसको क्या किया हम क्लास से बाहर कर दे रहे हैं, तो वो क्या है? एक तरह से अवशिष्ट पदार्थ बन गया। वो क्या हो गया? यानी उसको इस क्लास से मतलब नहीं था। कभी इसको चुटकाता, कभी उसको चुटकाता, ऐसा होता है ना कोई बच्चा, तो उसको इस क्लास से कोई मतलब नहीं था। तो हम क्या किए, उसको शरीर ये क्लास से बाहर कर दिए, क्लास से ही बाहर कर दिए। तो क्लास से जो बाहर कर रहे हैं इसी को बोलेंगे उत्सर्जन। क्या बोलेंगे? अब उसको बाहर निकाला कौन? तो हम निकाले हैं, तो हम हो गए उत्सर्जी अंग। क्या हो गए? और जिसको क्लास से हम बाहर कर रहे हैं वो हो गया उत्सर्जी पदार्थ। क्या हो गया? अब समझ में आ गया, इसमें कोई डाउट है? तो उत्सर्जी अंग कौन कौन है, अब इसके बारे में हम लोग देखेंगे, और उत्सर्जी पदार्थ कौन कौन है इसके बारे में भी देखेंगे। अगर उत्सर्जी पदार्थ की बात करते हैं, उत्सर्जी पदार्थ क्या क्या हो सकता है? तो CO2, CO2 को हम लोग क्या करते हैं, शरीर से बाहर निकाल देते हैं, क्योंकि इसका हमारे शरीर में कोई काम नहीं रहता है। अमोनिया, अमोनिया को भी शरीर से बाहर निकाला जाता है। उसके बाद यूरिया, यूरिक अम्ल, लवण तथा मल, है ना, ये सब क्या है? अवशिष्ट पदार्थ है, यानी कहा जाए तो उत्सर्जी पदार्थ है, है ना। ये तो सिर्फ जीव जंतुओं में होते हैं। किसमें होते हैं ये? जंतुओं में होते हैं। कुछ ऐसे भी उत्सर्जित पदार्थ हैं जो पेड़ पौधों द्वारा भी बाहर निकाला जाता है। पेड़ पौधों में भी उपापचयी क्रिया होती है, उनके फलस्वरूप उपापचयी की क्रिया के फलस्वरूप उसमें भी कुछ अवशिष्ट पदार्थ बन, बनते हैं। तो उन अवशिष्ट पदार्थों को शरीर से बाहर निकाला जाता है ना, कि नहीं? और भी इसमें हो सकता है, पसीना वसीना निकलता है ना, वही लवण लिख दिए यहाँ पे, ठीक है। पसीना में नमक होता है, ये सब होता है ना, बहुत सारे होते हैं, बलगम होते हैं, ये सब क्या है, हमारा अवशिष्ट पदार्थ ही है। लेकिन अगर हम पौधे की बात करें, ये हो गया जंतु में, किसमें हो गया? पौधों में क्या होता है? रेजिन, गोंद, ये सब होता है ना जी। और बताइए आप लोग। हाँ जी, ओ टू भी बोल सकते हैं, और लेक्टस, लेटेक्स, ये सब जो होते हैं ये कहाँ से निकलते हैं? पेड़ पौधों से। ये देखिए, ये चीड़ के पौधे से निकलता है, गोंद बबूल के पौधे से, और ये सभी पौधों में ओ टू। और लेटेक्स जो बड़े बड़े विशाल वृक्ष होते हैं ना, पीपल, बरगद, ये सब हो ना, वो सबसे लेटेक्स निकलता है। वो दूध जैसा नहीं निकलता है, वही होता है लेटेक्स। समझ में आ गया? कोई दिक्कत है? तो ये पौधों का उत्सर्जी पदार्थ है और ये जंतु का उत्सर्जी पदार्थ है, ठीक है। अब यहाँ हम लोग देखेंगे उत्सर्जी अंग कौन कौन है। उत्सर्जी पदार्थ तो आप लोग अच्छे से देख लीजिए। अब हम लोग यहाँ देखेंगे उत्सर्जी अंग। तो उत्सर्जी अंग कौन कौन है उसके बारे में देखिएगा आप लोग। देखिए उत्सर्जी अंग हम क्या बोल रहे थे, वे अंग जो उत्सर्जन की क्रिया में भाग लेते हैं उसे हम लोग क्या बोलते हैं? तो उत्सर्जन की क्रिया में भाग लेने वाला कौन सा है? श्वास नली। पहला क्या होता है? श्वास नली। अब श्वास नली के बारे में आप लोग दूसरा लेसन में ही पढ़ चुके हैं, श्वसन के लेसन में। श्वसन में आपको बताया गया है कि श्वास नली में हम लोग O2 को अंदर ले जाते हैं और CO2 को भी बाहर निकालते हैं। ये पढ़े हैं ना आप लोग कि नहीं पढ़े हैं? श्वास नली में आपका क्या होगा? फेफड़ा। क्या होगा? गिल्स, ये मछलियों में होता है। और श्वास नली, नलिका, श्वास नलिका, ये श्वास नली के अंतर्गत आते हैं, ठीक है। दूसरा होगा त्वचा, देखिए फेफड़ा, गिल्स और श्वास नली से CO2 बाहर निकलता है, बलगम निकलता है और वाष्प, ये तीनों चीज निकलते हैं बाहर किससे? फेफड़ा, गिल्स एवं श्वास नलिका से। आप देखिए CO2 तो आप लोग समझ रहे होंगे, CO2, लेकिन बलगम नहीं समझ में आता है। आप लोग खखार निकालते हैं, वो क्या है? हमारे शरीर के लिए अवशिष्ट पदार्थ है, तो उसको भी हम लोग बाहर निकालते हैं ना। फिर क्या है? वाष्प। ठंडी के दिनों में आप लोग देखते होंगे भाप निकलता है मुंह से, तो जलवाष्प बाहर निकलता है। ये किसके द्वारा निकल रहा है? फेफड़ा के द्वारा। ये सभी क्या है? अवशिष्ट पदार्थ है हमारे शरीर का, ठीक है। उसके बाद देखिए यहाँ पर त्वचा, यहाँ पर एक क्वेश्चन बन सकता है, त्वचा शरीर के सबसे बड़ा अंग है। ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन बन सकता है यहाँ पे, शरीर का सबसे बड़ा अंग कौन है? त्वचा। सबसे बड़ी अंग यही होता है, त्वचा होता है ना। तो त्वचा से भी हम लोग क्या करते हैं? अनावश्यक पदार्थ को शरीर से बाहर निकलते हैं। पसीना हो गया, पसीना निकालते हैं ना, पसीना देख लीजिएगा, ये पसीना जो निकलता है वो किससे निकलता है? तो स्वेद ग्रंथि द्वारा। किसके द्वारा? स्वेद ग्रंथियों द्वारा ये पसीना निकलता है जल के रूप में, है ना। और ये जो होता है हमारे शरीर को तापमान का नियंत्रित इसी के द्वारा होता है। अगर, अगर हमारे शरीर में पसीना बाहर नहीं निकलेगा तो हमारा त्वचा जल सकता है धूप में। लेकिन जैसे हम धूप में काम करते हैं, चलते हैं, तो हमारा शरीर से पसीना निकलते रहता है, जिससे हमारे शरीर का टेम्परेचर को बनाए रखता है, नियंत्रित करता है। पसीना ही है जो हमारे शरीर के तापमान को नियंत्रित करता है। अन्यथा पसीना बाहर ना निकलेगा तो त्वचा जो गर्मी के दिनों में त्वचा जल सकता है। सही में ये सब तो त्वचा जो ये सब देख रहे हैं ना, ये सब जल जाएगा। लेकिन हमारे शरीर में पसीना जो निकलता है ना, वही तापमान को क्या करता है? नियंत्रित करता है। तो पसीना किसके द्वारा बाहर निकलता है? श्वेत ग्रंथियों द्वारा। किसमें श्वेत ग्रंथि कहाँ पाई जाती है? त्वचा में। किसमें? क्लियर हो गया? कोई दिक्कत है? तीसरा हो गया बड़ी ग्रंथि, ओ बड़ी आंत, बड़ी ग्रंथि, बड़ी आंत। अब बड़ी आंत क्या होता है? तो आप लोग बड़ी आंत के बारे में पोषण में अच्छे से पढ़ चुके हैं। पोषण में आप लोग बड़ी आंत के बारे में अच्छे से पढ़ चुके हैं। इसका सिर्फ यहाँ पर काम दिखाएंगे उत्सर्जी अंग ये कैसे हुआ। तो अपचय भोजन जो होता है, जो हमारे शरीर में भोजन नहीं पच पाता है, है ना, उन अप-, अपचय भोजन को मल के रूप में शरीर से ये बाहर निकालता है कि नहीं निकलता है? तो अपचय भोजन को अपचे भोजन को क्या करता है ये? शरीर से बाहर निकालता है किसके रूप में? मल के रूप में। तो ये भी एक उत्सर्जी अंग हुआ। अगर मल हमारे शरीर में रह जाए तो हमारा शरीर क्या हो जाएगा? डैमेज हो जाएगा, है ना। तीसरा, चौथा है यकृत। ये देखो यकृत जो है वो अमोनिया को किडनी में यूरिया में बदलता है। किसमें बदलता है? यूरिया में। और अतिरिक्त जो प्रोटीन होता है उसको भी किसमें बदलता है? यूरिक अम्ल में बदलता है। किसमें बदलता है? यूरिक अम्ल में। यहाँ पर ये ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन आता है, यकृत में अमोनिया किडनी में क्या चीज में परिवर्तित हो जाता है? तो बोलेंगे यूरिया में। और अतिरिक्त प्रोटीन क्या चीज में परिवर्तित हो जाएगा? यूरिक अम्ल में। और यही यूरिया वृक्क में जा करके जमा होता है, मूत्राशय में, मूत्राशय बाहर निकलता है और दो तीन घंटा के बाद ये यूरिया यूरिक अम्ल में भी बदल जाता है। समझ में आया? जो कि अगर ये हमारे शरीर में रह जाए तो हमारा जान भी जा सकता है, क्योंकि दो से तीन घंटा में यूरिक अम्ल बदल जाएगा। और यूरिक अम्ल बहुत खतरनाक होता है। यूरिक अम्ल बहुत खतरनाक, इसका बारे में आगे हम पढ़ा रहे हैं, पहले इसको यहाँ तक स्क्रीनशॉट ले लीजिए आप लोग। ये जो पांचवा देख रहे हैं उत्सर्जी अंग, ये सबसे प्रमुख है वृक्क, है ना। वृक्क जो होता है वो रक्त और रुधिर को क्या करता है? साफ करता है। रक्त और रुधिर को क्या करता है? ये साफ करता है, ठीक है। अब इसके बारे में हम लोग आगे विस्तार से पढ़ने वाले हैं, बस इतना समझिए कि उत्सर्जी अंग में ये क्या करता है? रक्त या रुधिर को साफ करता है और हमारे शरीर से यूरिया को डिस्चार्ज करता है। हमारे शरीर में जो यूरिया बनता है उस यूरिया को शरीर से बाहर निकालने का ये काम करता है। तो अब इसके बारे में अब हम अब हम लोग डिटेल से पढ़ेंगे कि वृक्क क्या होता है। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाला है, इसको आप लोग अच्छे से पढ़े। इसमें से भी क्वेश्चन पूछता है, इससे पाँच नंबर का क्वेश्चन आ जाता है, चार से पाँच नंबर का क्वेश्चन इससे पूछा जाता है सिर्फ वृक्क से। तो वृक्क के बारे में आप लोग डिटेल से सुनिएगा अच्छे से और इसको नोट्स भी तैयार करते चलिएगा आप लोग, ठीक है। अब यहाँ पर देखेंगे हम लोग वृक्क के बारे में कुछ पॉइंट लिखे हुए हैं, इन पॉइंट को हम क्लियर करते हैं, बारी बारी से देखिएगा ध्यान से आप लोग। वृक्क के बारे में हम बोल रहे थे, वृक्क के बारे में हम लोग आगे पढ़ेंगे, इसको विस्तार से पढ़ेंगे क्योंकि ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है। यहाँ से क्वेश्चन मिलता है हम लोग को बहुत सारे, चार पाँच नंबर का क्वेश्चन सिर्फ वृक्क से आ जाता है, तो इसको हम लोग डिटेल से क्लियर करते हैं। अगर पहला पॉइंट में से देखा जाए तो वृक्क जो होता है सबसे प्रमुख उत्सर्जी अंग होता है। अगर शरीर का सबसे प्रमुख उत्सर्जी अंग कहा जाए तो वो कौन होता है? वृक्क होता है, क्योंकि वृक्क से ही यूरिया शरीर से बाहर निकलता है। अगर यूरिया हमारे शरीर में जमा हो जाए तो हम जा भी सकते हैं, दुनिया छोड़कर जा सकते हैं, मतलब बहुत ही खतरनाक होता है, ठीक है। इसके बारे में आगे पढ़ाएंगे कि किस प्रकार से ये खतरनाक होता है। ये मतलब ये नहीं यूरिया, देखिए यूरिया को क्या करते हैं कि जब हम लोग मूत्र को शरीर से बाहर निकाल देते हैं तो उस समय गंध नहीं देता है, लेकिन दो से तीन घंटा बाद वो गंध देना शुरू करता है, क्योंकि वो यूरिक अम्ल बदल जाता है। यूरिक अम्ल हमारे लिए बहुत खतरनाक होता है। अगर मिट्टी की दीवार पर बार बार पेशाब कर दिया जाए तो एक से डेढ़ साल में मिट्टी की दीवार गिर सकता है, इतना वो खतरनाक होता है। तो सोचिएगा हमारे शरीर को डैमेज नहीं करेगा अगर स्टोर हो होगा तो, है ना। तो ये होता है यूरिया को निकालने वाला, तो इसीलिए इसको बोल, बोला जाता है कि सबसे प्रमुख उत्सर्जी अंग है। उसके बाद दूसरा में एक जोड़े के समान, एक जोड़े के रूप में होते हैं। ये जो होते हैं यहाँ पर दोनों साइड होते हैं, जोड़ा के रूप में होता है, लेफ्ट साइड भी होता है और राइट साइड भी होता है। राइट और लेफ्ट दोनों साइड होते हैं ना, राइट साइड और लेफ्ट साइड, तो एक जोड़ा के रूप में होता है। फिर है तीसरा पॉइंट, अगर इसका आकार की बात कही जाए तो आकार एकदम सेम के बीच देखें ना, बिल्कुल सेम के बीच के जैसा होता है, लगभग सेम के बीच का आकार होता है, एकदम सेम उसी तरह से होता है। लिखा हुआ है आकार सेम के बीच के समान होती है। अब अगर इसका यानी सेम का बीज देखें, सेम उसी प्रकार से ये वृक्क होता है। फिर है इसके बाद इसकी लंबाई की अगर बात कही जाए तो वृक्क की लंबाई 10 सेंटीमीटर, चौड़ाई 5 से 6 सेंटीमीटर और मोटाई की बात कही जाए तो मोटाई होता है 2.5 सेंटीमीटर से 4 सेंटीमीटर तक होती है, ठीक है। इसमें भी क्वेश्चन इससे आता है ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन के रूप में। वृक्क की लंबाई कितना होता है तो बोलेंगे 10 सेंटीमीटर, चौड़ाई कितना होता है बोलेंगे 5 से 6 सेंटीमीटर। अगर मोटाई पूछ दे तो क्या बोलेंगे हम लोग, मोटाई पूछ देगा तो 2.5 सेंटीमीटर से 4 सेंटीमीटर तक होता है। अब यहाँ पर देखिए वृक्क में पिरामिड जैसी रचना होती है। पिरामिड आप लोग पढ़े होंगे, तो पिरामिड जैसी रचना होती है, अगर नहीं भी पढ़े हैं तो हम बताएंगे किस प्रकार से पिरामिड होती है, है ना। तो पिरामिड जैसी रचना होती है जिसमें हम बोल सकते हैं प्रत्येक वृक्क में 15 से 16 पिरामिड होते हैं, 15 से 16 पिरामिड एक वृक्क में होता है। प्रत्येक वृक्क में पिरामिडों की संख्या कितना होती है, तो यहाँ से भी आपका ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन वीवीआई के रूप में आ जा सकता है। या ये हो गया, ये आपका देखिए ये हो गया, ये दोनों ही जो है से बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है। यही दोनों जो है से बहुत ही इंपॉर्टेंट है। कभी आपका लंबाई पूछ सकता है, चौड़ाई पूछ सकता है, मोटाई भी पूछ सकता है, तो कभी आपका ये भी पूछ सकता है कि पिरामिड जैसी रचना जो होती है वो, वो यही भी बोल सकता है प्रत्येक वृक्क में पिरामिडों की संख्या कितनी होती है, प्रत्येक वृक्क में पिरामिडों की संख्या कितनी होती है? तो हम बोल सकते हैं पंद्रह से सोलह। कितना बोलेंगे? पंद्रह से। तो ये इंपॉर्टेंट है। आगे देखिए, वृक्क की रचनात्मक एवं क्रियात्मक इकाई को नेफ्रॉन कहते हैं। ये भी बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसको भी याद रखिएगा आप लोग, ठीक है ना, क्योंकि ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन में ये भी पूछता है वृक्क के क्रियात्मक एवं रचनात्मक या रचनात्मक एवं क्रियात्मक इकाई को क्या कहते हैं, तो हमारा आंसर होगा नेफ्रॉन। क्या बोलेंगे? नेफ्रॉन। नेफ्रॉन के बारे में भी आगे हम लोग पढ़ेंगे, पहले वृक्क का संरचना देखेंगे, उसके बाद नेफ्रॉन के समझेंगे हम लोग। उसके बाद है प्रत्येक वृक्क में लगभग 10 लाख से 12 लाख तक नेफ्रॉन होते हैं। किसी किसी बुक में 10 लाख देता है तो किसी किसी बुक में 12 लाख दे, दे देता है। तो हम लोग इसको मान के चलते हैं 10 लाख से 12 लाख, 10 लाख से लगभग प्रत्येक वृक्क में लगभग 10 लाख से 12 लाख तक नेफ्रॉन पाए जाते हैं। समझ में आ रहा है? हम बता रहे हैं किसी किसी बुक में आपको 10 लाख भी मिल सकता है, तो वहाँ पर यह नहीं कहना कि सर तो हमको 10 से 12 पढ़ाए थे, इसमें 10 से दिया हुआ है, तो आपका 10 भी दे सकता है और 12 भी दे सकता है, यानी 10 से 12 के बीच में होता है नेफ्रॉन। क्लियर है ना, कोई डाउट? अब यहाँ पर हम लोग आगे समझेंगे वृक्क का संरचना। वृक्क का संरचना देखेंगे और वो किस प्रकार से हमारे शरीर में काम करता है इसके बारे में देखेंगे, ठीक है। चलिए इसका एक स्क्रीनशॉट लीजिए आप लोग, ये भी आपका अभी भी ही क्वेश्चन है, इसमें पूरा इंपॉर्टेंट है, इसमें से एक या दो को जरूर ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन पूछा जाएगा। ये देखिए एक के लाख लिखा हुआ है ना, इसको एक और जीरो बैठा दीजिए, हो गया 10 लाख। एक मिनट यहाँ समझिए, पहले रचनात्मक और क्रियात्मक का मतलब नहीं समझाया था ना, इसको समझ लीजिए अच्छे से कि रचनात्मक और क्रियात्मक का मतलब क्या होता है। आप लोग नाइन्थ क्लास में पढ़े होंगे, जीव शरीर के रचनात्मक और क्रियात्मक इकाई को कोशिका कहते हैं। यानी हमारे शरीर को जो निर्माण किया है, रचना जो देता है वो कोशिका द्वारा होता है। किसके द्वारा होता है? और जो हम लोग कार्य कर पाते हैं वो भी कार्य किसके द्वारा करते हैं? कोशिका के द्वारा करते हैं। सेम वही प्रकार यहाँ भी हम बोल सकते हैं, वृक्क को, वृक्क की जो रचना होती है किससे होती है? नेफ्रॉन से। किससे होती है? नेफ्रॉन से। और इसका कार्य करने की जो क्षमता देता है वो कौन देता है? नेफ्रॉन देता है। कौन देता है? तो इसीलिए बोला जाता है वृक्क के रचनात्मक और क्रियात्मक इकाई को नेफ्रॉन कहेंगे, क्योंकि नेफ्रॉन से ही वृक्क की रचना होती है और कार्य, कार्य करने की क्षमता मिलती है। समझ में आया ना? तो आप लोग से कोई पूछेगा कि जीव वृक्क के रचनात्मक और क्रियात्मक इकाई को नेफ्रॉन क्यों कहते हैं, तो हम बोलेंगे कि वृक्क के रचनात्मक एवं क्रियात्मक इकाई को नेफ्रॉन के इसलिए कहा जाता है कि नेफ्रॉन के द्वारा ही वृक्क काम कर पाते हैं, या उनका रचना भी होता है तो नेफ्रॉन के द्वारा होता है। तो रचना करता है इसलिए रचनात्मक हो गया, कार्य करने के क्षमता देता है इसलिए कार्यात्मक भी हो गया। तो रचनात्मक और कार्यात्मक इकाई को ही क्या बोलेंगे, नेफ्रॉन बोलेंगे। क्लियर है? चलिए इसको क्लीन करते हैं ना। देखिए हम लोग अच्छा से नहीं बना पाए हैं वृक्क की संरचना, आप लोग अच्छे से बना लीजिएगा। इसको हम कार्य बता रहे हैं किस प्रकार से ये कार्य करता है। तो हृदय से होते हुए जब ब्लड हमारे वृक्क में आते हैं, कहाँ आते हैं? वृक्क में। वृक्क में आने के बाद देखिए, वृक्क से आने के बाद यहाँ से अशुद्ध रक्त आते हैं, क्योंकि उसमें बहुत सारे पदार्थ मिले हुए रहते हैं, सी ओ टू हो गया, ये सब मिले होते हैं ना, यूरिया हो गया, ये सब मिले होते हैं। तो इन पदार्थों को लेकर के रक्त जो होता है वो इसमें और ये दोनों में जाते हैं। कहाँ जाते हैं? इन दोनों में जाते हैं। और ये दोनों में जाने के बाद ये जो पिरामिड जैसी रचना है ये अपना काम करके रक्त को शुद्ध करता है। रक्त को शुद्ध कैसे करेगा? तो इसमें नेफ्रॉन होते हैं। नेफ्रॉन क्या करते हैं, नेफ्रॉन का कार्य भी आगे हम समझाएंगे। तो यहाँ पर नेफ्रॉन क्या करते हैं कि रक्त में जो यूरिया पाया जाता है, इस यूरिया या अतिरिक्त प्रोटीन को सोख लेता है और सोख करके बाकी जो यहाँ ब्लड बनता है उस ब्लड को इस रास्ते से निकालता है। इस रास्ते से फिर क्या करेगा, ये निकालेगा। समझ में आ रहा ना? अशुद्ध रक्त आया, इसमें चला गया, दोनों में, दोनों किडनी में जाते हैं, दोनों किडनी में पिरामिड से छनते हैं, क्या होते हैं, छना पत्र लगा होता है। ये छना पत्र के माध्यम से दोनों क्या करते हैं, किडनी में यूरिया को अलग और रक्त को अलग करते हैं। और रक्त जब अलग हो जाता है तो रक्त को अलग करने के बाद देखिए फिर इस रास्ता में डाल दिया जाता है। और इस रास्ता से होते हुए फिर यहाँ पर छिद्र होता है, इस छिद्र के माध्यम से ये वाला रास्ता से फिर क्या करता है, ये शरीर से, इस शरीर से नहीं किडनी से क्या होता है, बाहर निकल के शरीर के विभिन्न अंगों में चले जाते हैं। आगे समझ में, ये हुआ किडनी का। अब देखिए यहाँ पर जो यूरिया सोखा है वो यूरिया को भेज देता कहाँ, इसमें मूत्रवाहिनी। अब मूत्रवाहिनी से चलाता कहाँ फिर, मूत्राशय में। अब मूत्राशय में जमा हो जाता है और जमा होने के बाद एक निश्चित समय में फिर क्या होता है, धीरे से डिस्चार्ज कर देता है, इसको निकाल देता है शरीर से बाहर। ये हो गया किडनी का काम। समझ में आ गया अच्छे से, कोई दिक्कत है? देखिए फिर से एक बार समझ लीजिए, बाहर से आया रक्त के माध्यम से यूरिया सब आए मिल करके, वो चलाया किडनी में, किडनी किडनी में पिरामिड में छना पत्र होता है, इसको छान लेता है और छान करके क्या करता है कि यूरिया को अलग और रक्त को अलग कर देता है। अब रक्त कह दिया जाए तो शुद्ध हो गया, रक्त क्या हो गया, और शुद्ध होने के बाद देखिए इस नली में चले आते हैं, समझ में आ रहा है। और इस नली माने जिस नली से आ रहे हैं उसके बगल वाले नली से इसको क्या होता है, शुद्ध रक्त शरीर से, शरीर से नहीं किडनी से बाहर निकल जाते हैं। और किडनी से बाहर निकलने के बाद शरीर के विभिन्न अंगों से फिर होते हुए फेफड़ा तक पहुंचते हैं, समझ में आ रहा है। तो यहाँ से शुद्ध रक्त, अब यहाँ पर एक क्वेश्चन आ जाता है कि ब्लड को, ब्लड कहाँ पे छनता है, ब्लड कहाँ छनाता है, तो कहाँ बोलेंगे हम लोग? किडनी में। कहाँ? अब देखिए किडनी जो है, वृक्क जो है, से एक जोड़े के रूप में है या नहीं है? एक जोड़े के रूप में। ये पिरामिड है, यही क्या है? पिरामिड है, जो एक किडनी में पंद्रह से सोलह तक होती है, पंद्रह से सोलह तक ये संरचना पाई जाती है, समझ में आ रहा ना? और ये जो होगा देखिए रा, राइट जो किडनी होता है वो थोड़ा सा नीचे होता है और लेफ्ट किडनी थोड़ा सा ऊपर की ओर होता है। अब ऐसा क्यों होता है कि थोड़ा नीचे होता है? तो इसके जस्ट ऊपर में यकृत एक ग्रंथि होती है जो बड़ी सा होता है, बड़ा होता है, यह यकृत पाया जाता है, जिसके वजह से थोड़ा क्या होता है, डाउन यानी नीचे हो जाता है, यकृत के वजह से। यहाँ पर यकृत होता है ना जी, यकृत। अब आप लोगों को लग रहा हो कि ये तो लेफ्ट है, ये राइट है, नहीं, अगर ऐसे हम देखें तो ये मेरा लेफ्ट हैंड है ना, बोलिए हाँ, ओ राइट हैंड है ना, ये राइट हैंड हुआ, ये क्या हुआ, लेफ्ट हैंड। तो राइट हैंड की ओर ही पाया जा है ना, तो इसीलिए इसको राइट किडनी लिख दिए हैं, और ये लेफ्ट साइड की ओर है इसलिए राइट किडनी लिखे हुए हैं, और लेफ्ट लेफ्ट किडनी लिखे हुए हैं, ठीक है। इधर राइट और इधर क्या हो गया, लेफ्ट किडनी हो गया। तो ये आप लोग अच्छे से समझ गए होंगे। और देखिए फिर यहाँ से यूरिया क्या करता है, यूरिया आता है तो यूरिया आने के बाद इसका भी नेफ्रॉन काम करता है, इसमें भी अतिरिक्त प्रोटीन को सोख लेता है, पुनः अवशोषण होता है इसका प्रोटीन का। इसके बारे में हम आगे पढ़ाएंगे, अगले वीडियो में आप लोग को बताएंगे नेफ्रॉन की संरचना, नेफ्रॉन किस प्रकार से कार्य करती है, इसके बारे में बताएंगे। तो नेफ्रॉन से क्या करता है, अतिरिक्त प्रोटीन को सोख करके फिर पुनः शरीर में भेज देता है, और यूरिया को फिर कहाँ भेजता है, मूत्रवाहिनी के वजह, मूत्रवाहिनी नलिका से होते हुए मूत्राशय में चलाता है। कहाँ जाता है? अब मूत्राशय में जमा होने के बाद यहाँ पर छिद्र होता है और इस छिद्र के द्वारा शरीर से बाहर निकल जाता है। समझ में आया? और यही जो यूरिया बाहर निकलेगा तो दो से तीन घंटा के बाद क्या में बदलता है, यूरिक अम्ल में बदल जाता है, जो कि बहुत ही खतरनाक होता है। आई होप कि ये सब आप अच्छे से समझ गए होंगे। चलिए इसका एक स्क्रीनशॉट ले लीजिए। आज आज तक यही। अब हम लोग अगले वीडियो में नेफ्रॉन की संरचना के बारे में पढ़ेंगे और इसको हम लोग दिखाएंगे कि किडनी किस प्रकार से कार्य करती है। वीडियो की मदद से आप लोग को दिखाया जाएगा, ठीक है। तो अगर वीडियो आप लोग को पसंद पड़ रहा हो तो मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों के पास जरूर शेयर करें। Thanks for watching.